नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। एक नजर डालेंगे उत्तर प्रदेश की खबरों पर। पीलीभीत के अमरिया क्षेत्र में ईंट भट्टों में हो रही मिट्टी के अवैध खनन को रोकने के लिए प्रशासन और पुलिस की संयुक्त टीम ने अभियान चलाकर 3 जेसीबी और एक ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ लिया है। हालांकि पुलिस ने बाद में एक जेसीबी छोड़ दी। अमरिया तहसील क्षेत्र के ईंट भट्टों पर मिट्टी का अवैध खनन रोकने का नाम नहीं ले रहा है। रामपुर पुलिस पर चेकिंग के दौरान गौ तस्करों ने फायरिंग कर दी। जवाबी फायरिंग में पुलिस ने 2 गौ तस्करों को गोली मारकर दोनों को घायल कर दिया है। जिला अस्पताल में दोनों को भर्ती कराया गया। वहीं पुलिस ने तस्करों के गैंग के 4 साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया, जिनके कब्जे से पुलिस ने 2 तमंचे, कारतूस और 6 मोबाइल और एक व्हाइट रंग की कार और गोहत्या में शामिल धारदार हथियार बरामद किया है। कौशाम्बी जिले में पति की लंबी उम्र की कामना एक साथ सुहागिनों ने वट सावित्री व्रत रखकर की। सुहागिनों ने व्रत रखकर वट वृक्ष की पूजा अर्चना की। पूजा कर रही महिला प्रीति मिश्रा ने बताया कि जैसे सत्यवान की मौत के बाद सावित्री ने यमराज से अपने पति की जान छीन ली थी, ठीक उसी तरह से हम लोग भी व्रत रखकर अपनी पति की लंबी आयु की लगातार कामना कर रहे हैं। बिजनौर में एक ही परिवार के 3 सदस्यों ने जहरीला पदार्थ खा लिया। पुलिस से तंग आकर जहरीला पदार्थ खाया। पति, पत्नी और बेटी ने जहरीला पदार्थ खाकर जान देने की कोशिश की। ललितपुर में कोविड-19 वैक्सीनेशन के दौरान एक लाभार्थियों को एक ही समय में 2 डोज लगाने से स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मच गया। घबराए युवक मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय पहुंच गया। सीएमओ ने औपचारिकता कर चलता कर दिया। मुख्य चिकित्सा अधिकारी गलती पर पर्दा डालते हुए नजर आए। एक पत्रकार द्वारा मामले में पूछे जाने पर भी झल्ला गए। वहीं महिला आयोग की सदस्य कंचन जायसवाल ने संज्ञान लिया है और जांच के आदेश दिए हैं। दोषी पाए जाने पर कार्रवाई की बात कही है। ललितपुर के थाना गिरार अंतर्गत ग्राम इकौना से एक महिला अपने 2 बच्चों समेत बुधवार शाम से गायब थी। परिजनों द्वारा काफी खोजबीन के बाद गुरुवार सुबह लोअर रोहिणी बांध की तलहटी में बच्चों के शव पानी में उतरता देख हड़कंप मच गया, जिसके बाद शिनाख्त की गई। शिनाख्त में राम निवासी रामप्रकाश अरियर की 6 वर्षीय पुत्री शिवानी और 4 वर्षीय पुत्र नेत के रूप में की गई है, जबकि उसकी पत्नी लक्ष्मी की खोज लगातार जारी है। वृंदावन विश्व प्रसिद्ध मंदिर ठाकुर बांके बिहारी के दरबार में भक्तों की भीड़ लगातार उमड़ रही है। उसको देखकर यहां किसी तरह से लॉकडाउन की किसी गाइडलाइन का पालन होता नहीं नजर आ रहा है। हालांकि लॉकडाउन खत्म हो गया है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग भीड़ लगातार लगाते हुए नजर आ रहे हैं। ना तो किसी में सोशल डिस्टेंसिंग दिखाई दे रही है, ना ही किसी को कोरोना का डर है। ऐसे में लगातार ये कोशिश की जा रही है कि लोगों को समझाया बुझाया जाए, लेकिन उसके बाद भी लोग नहीं मान रहे हैं। ऐसे में डर बना हुआ है कहीं दोबारा कोरोना के संक्रमण को फैलने का माध्यम ना बन जाए। अब खबर गाजीपुर से है, जहां पंचायत चुनाव में आरक्षण को लेकर पिछले दिनों काफी हो हल्ला हुआ, जिसके बाद कुछ लोग कोर्ट का भी शरण लेने पहुंचे थे। उसके बाद आरक्षण प्रक्रिया बदलकर चुनाव संपन्न हुआ, लेकिन इस पंचायत के बाद ग्राम पंचायतों के गठन के लिए ग्राम पंचायत सदस्य के चुनाव में एक बड़ा झोल जनपद गाजीपुर में देखने को मिल रहा है। यहाँ के सेवराई तहसील के सरेला गांव में वार्ड नंबर 9 से प्रत्याशी ने नामांकन किया और उसके पश्चात निर्विरोध जीत हासिल कर शपथ ग्रहण कर ली। वहीं अब चुनाव के आरओ के द्वारा वार्ड नंबर 9 की सीट महिला प्रत्याशी के लिए आरक्षित बताई जा रही है।
बरेली थाना इज्जतनगर में युवती को नहाते वक्त थोड़ी ही दूरी पर रहने वाले युवक ने दबोच लिया, जिसका विरोध करने पर दबंग ने युवती और उसकी मां को जमकर पीटा और धमकियां दी हैं। थाना इज्जतनगर पुलिस ने कई बार शिकायत करने पर भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। पीड़ित परिवार ने अपने मकान पर मकान बेचने का बोर्ड लगा दिया, वहीं अब वहां से पलायन करने की वो बात कह रहे हैं, लेकिन कोई कार्रवाई फिर भी नहीं की जा रही। कोरोना महामारी में उत्तर प्रदेश सरकार भले ही आम जनता को सभी सुविधाएं मुहैया करा रही है, लेकिन निचले स्तर के कर्मचारी उनकी सुविधाओं का पलीता लगाते हुए नजर आ रहे हैं। सरकार के स्वास्थ्य एम्बुलेंस फ्री सेवा जो सबके लिए फ्री है, अगर वही पैसों की अवैध उगाही करेगी तो लोगों का विश्वास सरकार पर से उठ जाएगा। आए दिन लोग ऐसी वारदातों का शिकार हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी प्रशासन चुप है। अम्बेडकर नगर जनपद में आई एक बारात में पटाखा दागने के विवाद में दो पक्षों में जमकर ईंट पत्थर चल गए। दोनों पक्षों में जमकर मारपिटाई हुई, जिसमें 3 लोग घायल हो गए हैं। एक तरफ मैया तो दूसरी तरफ बारात निकल रही थी। बारातियों पर पटाखा फोड़ने का आरोप है। पीड़ित पक्ष की तहरीर पर पुलिस ने 5 नामजद और 8 अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। मारपीट का वीडियो भी तेजी के साथ वायरल हो रहा है। दोनों पक्ष मुस्लिम हैं। इब्राहिमपुर थाना क्षेत्र के बेलसापुर गांव का पूरा मामला। कानपुर देहात पुलिस अधीक्षक ने खनन माफियों पर बड़ी कार्रवाई करते हुए ओवरलोड और बिना रॉयल्टी हाईवे से गुजर रहे मौरम से भरे 150 से अधिक ट्रकों को पकड़कर सीज कर दिया है। पुलिस अधीक्षक द्वारा स्व फोर्स ले जाकर हाईवे पर बड़ी संख्या में ट्रकों पर कार्रवाई की गई। वहीं जनपद में इतनी बड़ी कार्रवाई पर खनन अधिकारी की भूमिका संदिग्ध नजर आ रही है। आरोप है कि कानपुर देहात के खनिज अधिकारी अजय यादव ओवरलोड और बिना रॉयल्टी के ट्रकों को एंट्री के नाम पर 5,000 या 10,000 रुपए महीना वसूलते हैं। फिरोजाबाद शिकोहाबाद इलाके के सिकेरिया गांव में माता पिता की एक साथ मौत के बाद उनकी 22 साल की बेटी ने उनका अंतिम संस्कार किया। एक लड़की द्वारा अंतिम संस्कार करने से इलाके में चर्चा है और हर कोई बेटी की तारीफ कर रहा है। बरेली के फतेहगंज पश्चिमी थाना क्षेत्र में नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन बनाने का मामला सामने आया है, जहां फतेहगंज पश्चिमी के एक युवक ने मेडिकल स्टोर वाले पर 90,000 रुपये लेकर 2 नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन बेचने का आरोप लगाया। वहीं पुलिस ने पीड़ित की तहरीर पर 2 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। मथुरा के चौमुहा इलाके में हाईवे किनारे स्थित गैस एजेंसी के पीछे नई कॉलोनी में गंदगी और जल भराव की समस्या से जूझ रहे सैकड़ों लोग अपनी समस्या लेकर चौहमा नगर पंचायत कार्यालय पर पहुंचे, जहां इन सभी ने अधिशासी अधिकारी और चेयरमैन का घेराव कर नगर पंचायत प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया। हरदोई जिले में पिछले एक सप्ताह में वैक्सीनेशन अभियान ने तेजी पकड़ी है। ये इसलिए कि 18 साल से ऊपर हो चुके युवकों द्वारा वैक्सीन लगवाने में दिलचस्पी दिखाई दे रही है। 45 पार के लोगों को वैक्सीन लगवाने के लिए प्रेरित किया गया। एक सप्ताह में करीब 12,000 युवक वैक्सीन लगवा चुके हैं। अभी तक 2,33,000 से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है, जिनमें से 1,85,000 लोगों को प्रथम डोज और 48,000 से ज्यादा लोगों को दोनों डोज लग चुकी है। बरेली के इज्जतनगर में इंटरमीडिएट की छात्रा के साथ हुए गैंगरेप कांड के सभी 6 आरोपी गिरफ्तार हो गए हैं। पुलिस ने मुख्य आरोपी अधिवक्ता नरेश और उसके साथी धर्मेंद्र को गिरफ्तार किया। पुलिस ने अधिवक्ता नरेश और धर्मेंद्र पर 20-20 हजार का इनाम घोषित किया था। इज्जतनगर में 31 मई को भगवानपुर धीमरी गांव में छात्रा के साथ गैंगरेप किया गया। अपने 2 दोस्तों के साथ स्कूटी पर घूमने आई थी छात्र। बहरहाल पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए news world India.